को नगर के हर गरी महले से रिपोर्टर और समाधाताओं की आवश्वक्ता है संपर्ख करने के लिए बुंदेली न्यूस पोर्टल पर दिये गए नंबरों पर संपर्ख करें परिवारी कलह के च्वलते महिला ने ट्रेन से कटकर आत्महत्य का किया प्रेयास ट्रेन च्वालक की सुझबूज से बच्ची महिला की जवान खबर हरपालपूर से नगर के रेलवे स्टेशन पर गुरुआर के सुबर करीबन साड़े नौ बच्वे के लगभग एक महिला मनिक पूर ज्वासी मेमू ट्रेन से आत्महत्य के रादे से रेलवे क्रोसिंग की पहली पठरी के बीच लेट गई ट्रेन चौलक ने महिला को देख ट्रेन खड़ी कर महिला की जवान बचाई है महिला ने परिवार पर गंभीर आरोप लगाते हुँ बताया है कि वह जन्ना विरान थाना अजनर जिला महोबा की रहने वाली है परिवार में बहु और बच्चों से जखड़ा होने के बाद वह दिल्ली के लिए घर से निकल गई थी और हरपालपूर रिल्वे स्टेशन पर आत्महत्या करने की कोशिश की रिस्टेशन पर मौझूद लोगों ने महिला को बच्चवा का रिस्टेशन प्रवंधन के हवाले किया है महिला इतनी घबराई हुई थी कि वह अपना नाम भी बताने को तयार नहीं थी मौझूदा लोगों ने बताया है कि महिला ने दो बार आत्महत्या का कदम उठाया है जिसका वीडियो मौझूद लोगों ने बनाया है अब यहाँ वीडियो सामने आया है सुने क्या बोली महिला लड़की लड़ती है तो यह के रिपोर्ट डाल दो उनके खिलाप ठीगे सुनके खिलाप कानूनी कारवाई होगी ठीगे तुम कहां की हो नहीं बताने तुम अपनों काम करें नहीं अभी बता रही थी आप महुबा की हो महुबा की नहीं है आपका कहां के रहने वाले हैं हम हमारा नाम बेटका रुपता है हम हर पार्टों के रहनवासी हैं चै क्या हुआ क्या मामला हुआ सटल पैसेंजर आई तो एक वरत अचानक रेलवे पटली के बीट में लेट गई है प्रेन चली लेगे चालक ने देखा कि कोई लेटा हुगा आया तो उसकी सुच बीट से उसने प्रेन को लोग दिया हम लोग उने कुछे साथियों ने उनको उठाया और एकसाइट कर दिय महला ने क्या बताया क्या करती है क्या कारण था कि वो टेये ह्ने के लिए मजबूर हो गए थी महला ने बताया उज है मेरे बच्यों और बहु उने मुझे मारा कि जा, मुझे पताड़ा करते हैं, इस वजाए से हम आने जा रहे हैं अच्छा, अभी महला यहां पर है, उसकी विवस्ता क्या कैसे की जा रहे हैं? अभी इस तक प्रेजवर प्रवंदाई की से बात हुई है, वो कह रहे हैं कि हम उनको उनके गाउं जिदना भी जा रहे हैं तो इस ट्रैन से कड़ में काय की ला रहे हैं थी? काय मनने, तो कच्छु कारन तो हुई है, का बात हो गई थी? प्रिवार से प्रताड़ था थी? प्रिवार से प्रताड़ थी?